हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahpuri और ये है आप लोगों के लिए August 2024 की लव Tarot Reading. तो अगर आप जानना चाहते हैं कि अगस्त मंथ में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है, क्या आपके Partner की एनर्जीज होंगी, क्या आप महसूस करेंगे, कौन सी छोटी-छोटी सी बातें हैं जिनका ख्याल रख के आप अगस्त मंथ की एनर्जीज़ को बदल सकते हैं, अपनी लव लाइफ को बेहतर कर सकते हैं, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। इनफैक्ट जिस साइन के साथ आप सबसे ज़्यादा रेजोनेट करते हैं, आपको लगता है कि ये साइन आपका है, आप उस साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं August 2024 की लव Tarot Reading. चलिए लिब्रास, आप लोगों के लिए देखेंगे August 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली अगस्त मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं six of wands and opposites attract. और ये कार्ड्स कहते हैं कि मन ही मन बहुत एक अट्रैक्शन आप अपने Partner के लिए महसूस कर रहे हैं, बहुत एक कनेक्ट महसूस कर रहे हैं, या फिर मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि आप कनेक्ट करना चाह रहे हैं लेकिन सरफेस लेवल के लिए आप थोड़ा सा अपने आप को होल्ड बैक कर रहे हैं, अपने, आप अपने लिए स्टैंड लेते हुए दिख रहे हैं, कहीं अपनी तरफ से उतने एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं लेते हुए दिख रहे हैं। रीजन, सर्कमस्टांसेस, सिचुएशन सब लिब्रास के लिए डिफर करेंगे, लेकिन सिक्स ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड कहीं ईगो की भी बात करता है। हो सकता है कि बात आपकी सेल्फ रिस्पेक्ट पे आ गई है, एक ईगो सी आप महसूस कर रहे हैं और आपको ऐसा लग रहा है कि बस you know अब आप अपनी तरफ से उस तरीके से एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं लेंगे, उस तरीके से you know आप अपनी तरफ से चीज़ों को नहीं डील करेंगे जैसे कि पहले आप कर रहे थे। और कहीं थोड़े से ज़िद्दी, थोड़े से स्टबर्न भी आप होते हुए दिख रहे हैं, अपनी बात पे स्टिक करते हुए दिख रहे हैं, अपनी बात पे कायम होते हुए दिख रहे हैं। इनफैक्ट मैं कहूँगी कि अपनी बात को बहुत अच्छी तरीके से आप होल्ड ऑन करते हुए दिख रहे हैं। थोड़ा सा सोसाइटी, रिलीजन भी आपके लिए मैटर कर रहा है, कहीं you know आसपास लोग क्या कहेंगे ये भी चीज़ें आपको थोड़ी सी बॉदर कर रही हैं। और देखिए इससे भी ज़्यादा जो आपने अपने मन में सोच लिया आप उसको लेकर बहुत रिजिड हो रहे हैं। आपको ऐसे लग रहा है कि बस अब जो भी हो जाए, जो आप सोच रहे हैं आप उसी हिसाब से चलेंगे, आप बिल्कुल भी फ्लेक्सिबल नहीं होंगे अपने थॉट प्रोसेस को लेकर, जो भी आप कह रहे हैं, जो भी आप कर रहे हैं उसको लेकर आप बिल्कुल स्टिक करेंगे इसी चीज़ को। तो फिर से कहूँगी ज़िद्दी स्टबर्न हो रहे हैं और कुछ चीज़ों को इन द प्रोसेस अवॉइड करते हुए दिख रहे हैं, इग्नोर करते हुए दिख रहे हैं। एंड देखिए एंड अगस्त के लिए द वर्ल्ड एंड ड्रिंक्स के कार्ड्स कहते हैं कि जो भी चीज़ें आपको सर्व नहीं कर रही हैं उनको आप एंड करके नए तरीके से चीज़ों को शुरू करना चाह रहे हैं और कहीं अपने आप को eating, drinking, merry making, fun, मज़ा मस्ती में इन्वॉल्व करते हुए दिख रहे हैं। अब देखिए यहाँ पे सब लिब्रास के लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं। हो सकता है कि आप उतने इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं अपने माइंड को डाइवर्ट करने के लिए, अपने माइंड को Relationship से हटाने के लिए आप ज़्यादा you know party कर रहे हैं, लोगों से कनेक्ट कर रहे हैं। इनफैक्ट देखिए कहीं you know eating drinking merry making ज़्यादा रहती हुई दिख रही है। कुछ के लिए कोई और रीज़न भी हो सकता है, ये जो मेरे माइंड में आया मैंने आपको कहा। और अब देखते हैं लिब्रास की आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो देखिए आपके Partner के लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स हैं nine of swords and distance. और हमने आपके एनर्जीज में देखा कि आप थोड़ा सा विड्रॉ कर रहे हैं, थोड़ी सी एक ईगो आपकी तरफ से ज़्यादा रहती हुई दिख रही है, थोड़ा सा you know आप उतने एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं और इसी वजह से या फिर अदरवाइज भी एक डिस्टेंस आपके Partner अपने और आपके बीच में महसूस करते हुए दिख रहे हैं और कहीं ये चीज़ उनको बहुत ज़्यादा बॉदर कर रही है, वो बहुत ओवर थिंक कर रहे हैं, कहीं परेशान हो रहे हैं। कुछ लिब्रास के Partner के लिए देखिए पर्सनल फ्रंट में भी कोई चीज़ हो सकती है जो उनको परेशान कर रही है और कुछ के लिए जो आपका एक एटीट्यूड है, जो आपका एक बिहेवियर है, वो उनको बहुत बॉदर कर रहा है। वो नेगेटिव थॉट्स में ज़्यादा रहते हुए दिख रहे हैं या फिर मैं कहूँगी नेगेटिव थॉट्स इन्हीं चीज़ों की वजह से, आपके इस एटीट्यूड की वजह से उनको ज़्यादा आते हुए दिख रहे हैं और बहुत परेशान होते हुए दिख रहे हैं। हो सकता है कि उनको रात को अच्छे से नींद भी ना आ रही हो। और टेकिंग नोट्स का कार्ड कहता है कि जो भी आपका एटीट्यूड है, बिहेवियर है, हर चीज़ को नोट डाउन करते हुए दिख रहे हैं, बहुत अच्छे से ऑब्जर्व कर रहे हैं। थोड़े से क्रिटिकल, थोड़े से जजमेंटल वो हो सकते हैं, थोड़े से कंप्लेनिंग वो हो सकते हैं, आपको मैसेज कॉल करके एक शिकायत वो कर सकते हैं और कहीं वो भी जो चीज़ें सर्व नहीं कर रही हैं इस Relationship में, ठीक नहीं है, उनको एंड करके नए सिरे से एक शुरुआत करना चाह रहे हैं, आपके साथ एक नई बिगनिंग करना चाह रहे हैं और इसी के लिए एक्शन इनिशिएटिव्स लेना तो चाह रहे हैं लेकिन उस तरीके से एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले पा रहे हैं। अब देखिए यहाँ पे सब लिब्रास के Partner के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। कुछ के लिए हो सकता है जेन्युइनली पर्सनल फ्रंट में you know बहुत ऑक्यूपाइड हैं तो आपको कॉल मैसेज करना चाह रहे हैं, या फिर से मैं कहूँगी कि जो भी एक्शन इनिशिएटिव्स उनकी तरफ से रिक्वायर्ड है चीज़ों को बेहतर करने के लिए, Relationship को बेहतर करने के लिए, वो करना तो चाह रहे हैं लेकिन ले नहीं पा रहे हैं वो एक्शन इनिशिएटिव्स। और कुछ लिब्रास के Partner के लिए हो सकता है कि ट्रैवल करना चाह रहे हैं, उनके ट्रैवल प्लान्स डिले हो रहे हैं। और कुछ लिब्रास के Partner के लिए हो सकता है, इनफैक्ट मैं कहूँगी कि ज़्यादातर लिब्रास के Partner के लिए हो सकता है कि काफ़ी कंट्रोलिंग हो रहे हैं, काफ़ी डोमिनेटिंग कहीं एंड अगस्त में वो होते हुए दिख रहे हैं। थोड़ा सा उनका एटीट्यूड बिहेवियर रफ भी हो सकता है, थोड़ा सा you know aggressive भी वो हो सकते हैं। और अब देखते हैं लिब्रास की अगस्त मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए जैसे कि हमने आप दोनों की एनर्जीज देखी कि आप भी कहीं विड्रॉ कर रहे हैं, और आपके Partner भी कहीं उस तरीके से action initiative starting of August में नहीं ले रहे हैं। इनफैक्ट वो आपके इस एटीट्यूड से बहुत परेशान हो रहे हैं। और यहाँ पे अगस्त मंथ के लिए सेवन ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि एक पैसिव एनर्जीज इस Relationship में है, यानी कि कुछ खास नहीं हो रहा है। आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक प्लानिंग ज़्यादा करते हुए दिख रहे हैं। हो सकता है कि कोई डिसीजन, कोई चॉइस लेना चाह रहे हैं, नहीं ले पा रहे हैं और इसी के बारे में ज़्यादा सोच रहे हैं। पीछे जो भी पल आपने अच्छे बुरे बिताए उन पे फोकस कर रहे हैं, उनको समझते हुए कहीं you know action initiative लेना चाह रहे हैं। आप दोनों में से किसी एक को ऐसा लग सकता है कि भाई इस मकाम से अब आगे क्या किया जाए, जैसे चीज़ें चल रही हैं वैसे ही उनको आगे लेते जाएं, या फिर राइट टर्न ले लें, लेफ़्ट टर्न ले लें, यू टर्न ले लें। तो अब you know next क्या करें, उसी से ही रिलेटेड एक प्लानिंग सोच मन में चल रही है और कहीं इसीलिए एक पॉज आपने या आपने आपके Partner ने लिया हुआ है या एक पैसिव एनर्जीज हैं। और यहाँ पे जगलिंग का कार्ड कहता है मन ही मन बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे थॉट्स आप दोनों के मन में चल रहे हैं। कुछ लिब्राज या फिर उनके Partner के लिए ये भी हो सकता है कि पर्सनल फ्रंट में या प्रोफेशनल फ्रंट में बहुत सारी चीज़ें एक साथ चल रही हैं और इतना ज़्यादा ये सब चीज़ें टाइम, फोकस, अटेंशन डिमांड कर रही हैं कि कहीं Relationship अवॉइड हो रहा है, Relationship पे इतनी अटेंशन नहीं दे पा रहे हैं, क्योंकि फिर से मैं कहूँगी बाकी चीज़ों में बहुत हलचल हो रही है। एंड मिड अगस्त के लिए बोथ स्टिल इन लव का कार्ड कहता है कि मन ही मन आप दोनों के ही मन में एक दूसरे के लिए बहुत प्यार है, बहुत मोहब्बत है, लेकिन सरफेस लेवल के लिए क्वीन ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड कहता है या तो प्रोफेशनल फ्रंट बहुत डिमांडिंग हो रहा है, यानी कि प्रोफेशनल फ्रंट में बहुत काम है, उस पर फोकस करना पड़ रहा है, उसकी वजह से Relationship पे नहीं उतना फोकस कर पा रहे हैं, या फिर थोड़ा सा प्रैक्टिकल रियलिस्टिक ज़्यादा होने की कोशिश कर रहे हैं या हो रहे हैं। और देखिए एंड अगस्त के लिए returning and four of pentacle का कार्ड कहता है मन ही मन आप दोनों ही कुछ भी इश्यूज मसले हैं तो उनको रिकंसाइल करना चाह रहे हैं, सॉल्व करना चाह रहे हैं, रिजॉल्व रिजॉल्व करना चाह रहे हैं, एक दूसरे के पास वापस आना चाह रहे हैं, एक दूसरे से कनेक्ट करना चाह रहे हैं, लेकिन शायद आप दोनों में से कोई एक काफ़ी रिजिड फिक्सेटेड हो रहे हैं। और लिब्राज आपकी एनर्जी ज़्यादा दिख रही हैं। आपके Partner के लिए भी हमने देखा चैरियट रिवर्स में कि थोड़े से एग्रेसिव हो रहे हैं, उनका तरीका you know बात करने का, चीज़ों को कम्युनिकेट करने का इतना कोई स्वीट या प्लेजेंट नहीं रहता हुआ दिख रहा है, थोड़ा सा गुस्सा रहता हुआ दिख रहा है उनके एक्शंस में, बिहेवियर, एटीट्यूड में। और इसीलिए शायद आप भी लिब्राज थोड़ा सा you know अपना जो भी स्टैंड लिया है उसको होल्ड ऑन करते हुए दिख रहे हैं, या कोई भी और चीज़ हो सकती है। देखिए जो मेरे माइंड में आए मैंने कहा, लेकिन कहीं किसी चीज़ को बहुत टाइटली पकड़ रहे हैं आप। देखिए यहाँ पर यह भी हो सकता है कि आप दोनों वापस आ गए हैं, कनेक्ट कर लिया है और इस Relationship को बहुत टाइटली पकड़ रहे हैं, क्योंकि देखिए ये आप दोनों की एनर्जीज के लिए कार्ड है, खाली आपके लिए नहीं है या आपके Partner के लिए नहीं है। तो हो सकता है कि एक फिर से आप लोग रिकनसाइल कर रहे हैं, रिकनेक्ट कर रहे हैं और चीज़ों को रिजॉल्व कर रहे हैं और बहुत टाइटली एक दूसरे को होल्ड ऑन कर रहे हैं, या फिर कुछ लिब्रास के लिए या फिर उनके Partner के लिए भी हो सकता है कि किसी बात को टाइटली पकड़ कर बैठे हुए हैं या you know अपनी फीलिंग्स को टाइटली पकड़ कर बैठे हुए हैं, एक्सप्रेस नहीं कर रहे हैं, या कोई भी और चीज़ हो सकती है। और डीपर लेवल के लिए yes definitely you know reconcile करना चाह रहे हैं। तो बहुत सारे चांसेस हैं कि एंड अगस्त में अगर कुछ इश्यूज आप दोनों के बीच में रह रहे हैं तो वो रिजॉल्व हो जाएंगे, वो सॉल्व हो जाएंगे। तो ये था लिब्राज आप लोगों के लिए अगस्त 2024 की लव टैरो रीडिंग। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।